मोदी जी ना तो सुप्रिम कोट को मांते है, ना समिधान को मांते है, ये ताना शाही सथ तक बढ़ती जा रही है। बिल्कुल ये जो आवाज उठाई जारी है ताना शाही के खिलाफ है ये इटला शाही के खिलाफ है लोग तंतर के हत्ता करी जारी है उस चीज का है चुनाव करवाने का फायदा कि अगर आप पूरी पावर नहीं दिया सकते तो सुप्रीम कोट से भी बड़ा हो गया क्या कें लिया है तो क्या वो गलत लिया है हमारे अगर हाथ में पावर ही नहीं होगी तो दिल्ली कैसे चलेगी और नमस्कार में सिखा भी दिल्ली के राम लीला मैदान में मौजूद हूं आप सभी को मालूम होगा कि केज्रिवाल सरकार ने आम आदमी पार्टी ने 11 जून यानि कि आज के दिन राम लीला मैदान में आम आदमी का महा सवा रखा है जिसके मुद्धे है नोट बंदी जो आध्या वेशन जो दिया गया था आम आदमी पार्टी को कि तैने डानले क्याने कि लिगे केंद्र सरकार की तानल नहीं नहीं चले엔 नहीं अगर और तो यहां से दूर तुर मातकि है यह चीज पर किना लोगों यहां पर मौजूद्वी imposing कि और नहीं लोगों से बाथ करेंगे कि क्या यह हुजूम केंदर सरकार की ताना शाही जैसा कि यह लोग कह रहे हैं उसको बंद करा पाएगी। मैं सागरपूर वार्ड 118 से काउंसलर हूँ, सिमी याद हो। तो यहां पर क्या क्या ऐसा लग रहा है जिसके खिलाफ आप लोग यहां पर आई है। देखिए, जो मोदी जी द्वारा जो ताना शाही सरकार चला ही जा रही है। उसके खिलाफ में हम यहां पर आई है। आट साल के संगश के बाद सुप्रमानिय सुप्रीम कोड ने जब दिल्ली की जन्ता के अरविंद केजिवाल जी की हाक में यह फैसला दिया कि अपसे जो नहीं जो जो पकेंसी जो निकलेंगी, जो भी ट्रांसफर्स होंगे, जो नहीं जितने भी नहीं पॉलिसी होंगी, ब बंद हो गया है, तेड़ घंटा पहले करीब लागे, उन्होंने अद्रदेश ला दिया, ऐसा काला द्रदेश है, कि इसको नहीं मानते हैं, मोदी जी ना तो सुप्रीम कोड को मानते हैं, ना समिधान को मानते हैं, यह ताना शाही सथ तक बढ़ती जा रही है, निया कानून बनवा दिया, निया कानून है, उन्होंने जो दिल्ली सरकार के लिए हक में सुप्रीम कोड ने जो फैसला सुनाया था, उसको रोकने का काम किया है, मतलब कि दिल्ली के विकास के कारों को रोकने का काम किया है, दिल्ली की जनता की काम को रुकने हैं, आप अगर देखेंगे नहीं बहुत जादे बीड़े क्योंकि ओवर क्राउड़िड जादा हो चुका है लाग से लाग तक का हमारा था स्टिमेट की लोग आएंगे लेकिन उससे भी ज्यादा लोग यहां पर आए है और इतनी गर्मी के अंदर भी दिल्ली की जंदा आज जो आई है अपने हक के सरकार की खिलाफ लोग आ गये हैं जो सरकार की नीतियां उसकी खिलाफ लोग बिल्कुल यह जो आवाज उठाई जा रही है ताना शाय की खिलाफ है कि अगर आप सम्विदान देश में हैं लोग तंत्र की हाथ्त्या करी जा रही है उस चीज़ कह चुनाव करवाने का से आवाज उठाएगी और मोदी जी का जवाब देगी तो राजपाल का चलता है लेकिन अगर फिर से इंट्रफेर करेगा जब सुप्रीम कोट से भी बढ़ा हो गया क्या केंद्र सासित पर्देश जैसे कि दिल्ली केंद्र सासित पर्देश है वहां राजपाली रूल करता है लेकिन राजपाल के अंदर में जो फोर्सेज है जो उसमें रहने में क्या दिक्कत आट साल के बाद अगर सुप्रीम कोट में मानने सुप्रीम कोट ने पांच बैंच के जो जजिज ने अगर डिसीजन लिया है तो क्या भलत लिया है यह देश के समीदान को बचाने के ल पिजली से दिकत है फ्री पानी से दिकत है जो महिलाओं को फ्री ट्रावल किया जाता है मोधी जी को उससे भी दिकत है तो यह आम जंता की बात आती और आम यहां पर डटी होई है और अपने हग के लिए लड़े रहेंगे अध्यादेश को उन्हें वापस लेना होगा तो जो कर रहे हैं बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं यह देश के लिए हर वर्ग के लिए काम बहुत अच्छा कर रहे हैं और जहां इनकी सरकार है जनता को बहुत सुबधा है बहुत ज्यादा सुबधा है चाहे जो कैसान हो गया चाहे स्वस्त हो गया चाहे यह यह जो आई लेकिन वाल को बोलते हैं उनसे बात करेंगे इक बार चलते उनके पास इन्हों पहले हैं कि केजरीवाल लूट लिया केजरीवाल कह रहे हैं किरया पर रहते हैं लूटहाई न गक्दार करते हैं करसये मघस्ट करते हैं क्या करता हैं ? बड़े बड़े बिल्डिंग मना रखे हैं उनका फाइदा है उनको बोलिए ने कि केजरी भाल फिर दिया है कोई नहीं मनता है हम पुराई नहीं करते हैं और इस तरीके से अधिकार है उसी तरह इनको भी अधिकार झाली प्रीके से अधिकार